चलिए एक बार स्टार्टिंग से क्या क्या किया फटाफट एक बार रिवीजन होल्डिंग का, ज़्यादा कुछ नहीं हुआ फिर भी एक बार रिमाइंड कर लेते हैं कि सर क्या क्या करवा दिया आपने। होल्डिंग की बात कर रहे थे हम और हमारा चैप्टर का नाम क्या है हमारा, होल्डिंग। और सर होल्डिंग में चलिए ये दे देते हैं। होल्डिंग के अंदर हमने सबसे पहले सबसे पहले क्या टॉपिक देखा था सर? होल्डिंग कंपनी वो कंपनी होता है जो किसी भी कंपनी का मिनिमम 50% से अबव उसका इक्विटी या शेयर कैपिटल का पार्ट होल्ड करता है, तो उस कंपनी को बोलेंगे क्या, holding company. दो तरीके से holding company हो सकता है, एक या तो हम उसके शेयर्स को खरीद लें तब भी मैं होल्डिंग मानूँगा अगर 50% से अबव। दूसरा, अगर मैंने उसके डायरेक्टर का मेजोरिटी डायरेक्टर का कंपोजिशन मेरे ही मेरे द्वारा किया गया है तब भी डायरेक्ट नहीं इनडायरेक्टली उस कंपनी के ऊपर अधिकार किसका आ जाएगा, मेरा, जिसे बोला जाएगा holding company. इसके बाद हमने क्या देखा था सर, इसके अंदर हमने देखा था कि अगर कोई holding company है और टू बी कंटिन्यू, अगर ये मान लेते हैं कि हमारा सब्सिडरी कंपनी है, इसका हुआ ये था इसने इस कंपनी का कुछ शेयर होल्ड किया था, अगर इस सब्सिडरी कंपनी ने किसी और कंपनी का शेयर होल्ड करा है तो ऑटोमेटिक ये वाली कंपनी इसकी क्या बन जाएगी, सब्सिडरी कंपनी बन जाएगी ऑटोमेटिकली, और ये कंपनी होल्डिंग मानी जाएगी किसकी, इसकी। लेकिन यहाँ पे दो कंपनी हो गए, number one company, number two company, ये दोनों कंपनी इस एच लिमिटेड का क्या माना जाएगा, हमारा सब्सिडरी माना जाएगा। ये सीखा था हमने। इसके बाद सर क्या देखा था हमने, इसके बाद हमने फटाफट समझा था कि कंपनी जब कभी भी शेयर खरीदेगा तो एक मैंने holding company का बैलेंस शीट बनाया और एक सब्सिडरी कंपनी का बैलेंस शीट बनाया। इसके अंदर हुआ क्या, holding company ने इस कंपनी के सारे शेयर्स खरीद लिए और यहाँ इन्वेस्टमेंट भी दिखेगा। तो कैसे पता चलेगा कि ये कंपनी इस कंपनी को ऑन कर रहा है, इसके एसेट्स में इन्वेस्टमेंट दिखने वाला है और इसके आ, शेयर कैपिटल को कंपेयर किया जाएगा। सर इसने जैसे ही खरीदा तो उसके बाद हम क्या करते हैं, सारे एसेट्स को एक एक करके ऐड कर लिया जाता है और प्लस लाइबिलिटी। लेकिन ध्यान रहे ये वाला जो इन्वेस्टमेंट है, ध्यान रहे फ्राइडे तक कोशिश रहेगी राघव पूरी हो जाए, कोशिश रहेगा मेजोरिटी टॉपिक हो जाएगा फ्राइडे तक, ठीक है। एक बार फटाफट से देख लेते हैं। इसके बाद क्या था सर, जब हम कंपनी के दोनों के बैलेंस शीट को ऐड करते हैं ना, जब दोनों कंपनी के हम बैलेंस शीट को जब ऐड करते हैं तो होता क्या है सर, नॉर्मली हम ये वाला इन्वेस्टमेंट नई वाले में नहीं ले जाएंगे, प्लस इसका शेयर कैपिटल भी इसमें नहीं जाएगा। बस ये दो बातें याद रखनी थी, है ना सर। चलो यहां तो फुल्ली ले लिए इसने, तीन लाख था पूरे तीन लाख खरीद लिए। दूसरे एग्जाम्पल में मैंने क्या करा कि सर तीन लाख रुपए में वो पांच लाख रुपए का सामान खरीद लिया, तो यहां पे दो लाख का फायदा हुआ, सब कुछ जुड़ जाएगा एज it is. देखिएगा तो सारे एसेट्स लाइबिलिटी जैसे पांच लाख और तीन लाख मैंने ऐड किया, दो लाख और दो लाख देखिए चार लाख सब ऐड किया, लेकिन हमने इसको सस्ते में खरीद लिया तो एक एक्स्ट्रा एंट्री जनरेट हो गया जिसका नाम क्या है हमारा, कैपिटल रिजर्व। तीसरे पार्ट में हमने क्या समझा था कि सर यहां पे हमारा कैश है और यहां पे ये है, हमने सात लाख का पेमेंट किया है कितने के लिए, छह लाख रुपए वाले सामान के लिए हमने पेमेंट कितना कर दिया है, सात लाख, यानी हमने एक्स्ट्रा पेमेंट किया है। तो यहां पे एक और पॉइंट क्रिएट हो जाता है हमारा जिसका नाम क्या रखा हमने, गुडविल। ठीक है, आप देखेंगे छह लाख एक सात लाख सब कुछ मैंने ऐड करके बिल्कुल आराम से हमने ये सारी बातों को समझा था। इसके बाद हमने क्या देखा कि जरूरी नहीं है कि सिर्फ शेयर्स को ही ले, उसके साथ रिजर्व है तो उसके हिस्से को भी काउंट किया जाएगा कैलकुलेशन के अंदर। तो यहां पे इसने सात लाख रुपए में खरीदा, लेकिन इस कंपनी की वैल्यूएशन जो निकलेगी वो कितने निकलेगी हमारी, छह लाख। तो क्योंकि चार और दो छह, और इसने कितने का खरीदा, सात लाख रुपए का, तो इन्वेस्टमेंट सात का और ये कितने का, छह लाख का। अगेन यहां पे एक लाख का क्या आने वाला है, हमने नहीं नहीं सात लाख, हाँ सात लाख का पेमेंट किया और छह लाख का वैल्यूएशन है, तो एक लाख का क्या निकल गया हमारा, गुडविल, महंगा। तो इस वाले एग्जाम्पल से हमें क्या समझ में आता है सर, जरूरी नहीं है कि सिर्फ शेयर कैपिटल में इन्वॉल्व होगा, अगर उसका कोई भी रिजर्व है तो उसके अंदर भी हिस्सेदारी मानी जाएगी। चलिए आगे चलते हैं। आगे हमने क्या देखा, minority interest. Sir minority interest का मतलब है जो कंपनी का शेयर कैपिटल होगा उसमें से जो हिस्सा हमारा holding company खरीद लेगा, जो बच जाएगा यानी बचा हुआ रिमेनिंग, जो रिमेनिंग होगा इसको बोलेंगे माइनॉरिटी इंटरेस्ट। और ये सिर्फ शेयर कैपिटल पे एप्लीकेबल नहीं होगा, रिजर्व एंड सरप्लस पे, इसलिए मैंने यहाँ पे दोनों को अलग-अलग पार्ट में करके दिखाया था। इसके बाद हमने एक क्वेश्चन भी देखा माइनॉरिटी इंटरेस्ट का। मैंने क्या करा, छह लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट किया और इस कंपनी का अस्सी परसेंट हिस्सेदारी खरीद लिया। तो जब अस्सी परसेंट हिस्सेदारी खरीदा तो शेयर कैपिटल का तो हो गया थ्री पॉइंट टू क्योंकि चार लाख का था, और रिजर्व में से भी 80% हो गया अस्सी हजार रुपए का, बाकी बच गया माइनॉरिटी इंटरेस्ट का, नहीं सॉरी रिजर्व में से भी हमारा आ गया, बाकी ये तो 320 तो हो गया होल्डिंग के लिए और ये माइनॉरिटी का आ गया। रिजर्व को भी दो हिस्से में हमने बांट लिया, दोनों को जोड़ के हमने यहाँ पे एमआई वाला वैल्यू यहाँ आ जाएगा। फर्क क्या है सर माइनॉरिटी इंटरेस्ट में कि जो माइनॉरिटी इंटरेस्ट बनेगा वो वापस यहाँ चला जाएगा, यही देखा था। तो यहाँ तक पूरे लास्ट क्लास तक की हमारी कहानी है जो कि हमने देख लिया है। इससे आगे बढ़ते हैं हम। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत बताइए, सबको क्लियर है? तो बड़ा बेसिक सा था। अब हम आएंगे धीरे धीरे किस पे, एडजस्टमेंट वाले पार्ट पे। दो क्वेश्चन भी दिए थे आपको मैंने ऑल्दो, और आपने अगर करे होंगे तो वो लगा होगा ओरली हो गया वो, तो उसमें कोई इतना बड़ा काम नहीं था। एक बच्चे का डाउट आया, सर ना आप ना पुराने वाले बैलेंस शीट से मत कराओ, हमें समझ नहीं आ रहा, आप नए वाले बैलेंस शीट से कराओ। देखो जब मैं बुक के क्वेश्चन करवाऊंगा तो नए बैलेंस शीट से ही कराऊंगा, अभी जितने भी एग्जाम्पल है मैं पुराने बैलेंस शीट से ही बताता जाऊंगा सिंपली। इनमें उन बच्चों को कठिनाई हो सकती है जो के ट्वेल्थ तक साइंस के थे या आर्ट्स के थे, उनको समस्या डेफिनेटली हो सकती है। क्यों? उनको तो पुरानी बैलेंस शीट भी नहीं पता है, तो नई वाली में भी दिक्कत होगी उसे पुराने वाली में। बाकी जिन्होंने कॉमर्स के बच्चे हैं उनको तो कोई दिक्कत नहीं होगा, पुरानी बैलेंस शीट तो उनके बाएं हाथ का खेल है, पता है भाई इधर एसेट्स इधर लाइबिलिटी, खत्म, टोटल करा, यही करते हैं शुरू से। तो चलिए हम अगले पार्ट पे चलते हैं। Sir next part, next part की बात करते हैं हम, कॉमन डेट। हम बात करेंगे कॉमन डेट। थोड़ा सा अच्छा सा कलर ले लेते हैं, बड़ा कम हो गया ये तो। ठीक है, चलिए कॉमन डेप्ट। ठीक है सर, ये कॉमन डेप्ट क्या है इसको देख लेते हैं। कॉमन डेट है हमारा हम्म, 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 हम्म।
इसको अगेन हम समझेंगे और एक बार हम समझ गए तो हमें कोई समस्या होने वाली है ही नहीं कि सर काम कैसे होगा। सिंपल सी बात है। अब हम दो कंपनी ले लेते हैं यहाँ पे, एक लेते हैं एच लिमिटेड और इसके साथ साथ एक कंपनी ले लेते हैं हम एस लिमिटेड। आपको पता है एच लिमिटेड कौन सी कंपनी होगी? सर बिल्कुल सिंपल सी बात है, ये होल्डिंग मानेंगे और इसे मानेंगे सब्सिडरी। दोनों की हम बैलेंस शीट भी ड्रॉ कर लेते हैं। अगर मैं दोनों की बैलेंस शीट ड्रॉ करूं, सिंपल सी बात है, ये देखिए दोनों के हमने बैलेंस शीट को ड्रॉ किया। यहाँ पे फिक्स एसेट्स मान लेते हैं पाँच लाख और मान लेते हैं हम डेटर दो लाख रुपए का, ठीक है, हमने मान लिया डेटर दो लाख। ये इसकी बैलेंस शीट की कहानी है। और क्रेडिटर तीन लाख रुपए, ठीक है। सेम यहाँ पे ले लेते हैं, फिक्स एसेट्स थोड़ा कम ले लेते हैं, दो लाख, डेटर एक लाख, शेयर कैपिटल होगा, क्रेडिटर क्रेडिटर 1.5 लाख, ठीक है। ये बैलेंस शीट की कहानी है। कॉमन डेट का हमने देखा था एमलगमेशन में, ठीक है, एमलगमेशन में हमने कॉमन डेट का देखा हुआ है, share capital plus reserve and surplus, बिल्कुल ठीक, हमने कॉमन डेट का देखा हुआ है किसमें, एमलगमेशन में। उससे थोड़ा सा एडवांस में लेके चलेंगे इसको, थोड़ा सा एडवांस, ठीक है ना। अब ध्यान दीजिएगा आप, सिंपल सी बात है कि जो एच लिमिटेड है ना, एच लिमिटेड गुड्स को सोल्ड करता है। सर एच लिमिटेड गुड्स किसको सोल्ड करता है? एस लिमिटेड को, ठीक है। और जो गुड्स सोल्ड किया गया क्रेडिट पे, किस पे किया गया? क्रेडिट पे किया गया। एच लिमिटेड ने एस लिमिटेड को गुड्स सोल्ड कर दिया किस पे? क्रेडिट के ऊपर कर दिया। क्रेडिट मतलब उधार पे बेच दिया।
अब जब उधार पे बेचा है तो डेफिनेटली जो एच लिमिटेड है वो जब भी इसे उधार पे बेचता होगा वो कहाँ कंसीडर करता होगा? डेटर में कंसीडर करता होगा। और जैसे ही एस लिमिटेड खरीदता होगा वो कहाँ कंसीडर करता होगा? क्रेडिटर में कंसीडर करता होगा। इसने कहा कि मैंने पचास हजार रुपए का सामान बेचा हुआ है। केस मैं बना के कर देता हूं, ठीक है। केस नंबर वन, पहला केस कहता है creditor, creditor include in S limited rupees fifty thousand due from H limited. Sir इसका मतलब जो क्रेडिटर हमारा एस लिमिटेड का है उसमें पचास हजार रुपए का क्रेडिटर एडिड है, जो कि किससे ड्यू था हमारा? एच लिमिटेड से। तो यानी एच लिमिटेड के डेटर में कितना जुड़ा हुआ है? पचास हजार। और एस लिमिटेड के डेटर में कितना जुड़ा हुआ है? सॉरी क्रेडिटर में पचास। तो इसका सॉल्यूशन क्या होगा? जब नई बैलेंस शीट हम प्रिपेयर करेंगे, जब हम बनाएंगे क्या? नई बैलेंस शीट, तो देखिए new balance sheet, new balance sheet sir जो यहां पे ये बनेगा किसका? एच लिमिटेड का ही बैलेंस शीट बनने वाला है ये, क्योंकि फाइनली ये holding company है, सब्सिडरी, तो किसका बनाएंगे? एच लिमिटेड का। अगर नई बैलेंस शीट हम बना ले एच एस लिमिटेड, तो अब तो एमेलगमेशन हो गया भाई साहब ये, ठीक है। अब एच लिमिटेड कहेगा जी मेरा डेटर, मेरा डेटर कितने का है? पहले था दो लाख का, पचास हजार का कॉमन है, तो ये कहेगा one point F A fix assets कहेगा ये। सर फिक्स एसेट पांच और दो, ये पूरे सात लाख। क्रेडिटर की बात आएगी तो क्रेडिटर कहेगा सर क्रेडिटर पहले तीन लाख का था और यहां वन पॉइंट फाइव, तो क्रेडिटर कहेगा ये पहले ये देखिए, यानी पचास हजार मैंने क्रेडिटर में से भी घटा दिए और मैंने पचास हजार रुपए डेटर में से भी घटा दिए। फर्स्ट केस देखिए, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। किस पे? डेटर में। क्यों दो लाख? अच्छा एक लाख इसका नहीं जोड़ा मैंने, सही कह रहे हो, ये आएगा टू पॉइंट फाइव, ठीक है। चलिए मैं पहले वाले केस को यहां से हटा देता हूं, पहले वाले केस को मैंने आपके लिए यहां रख दिया, ठीक है ना, दिख रहा होगा क्लियर। अब दूसरे केस पे चलते हैं। सर ये वाली चीज तो पहले भी हमने सीखा हुआ है, बिल्कुल सीखा हुआ है आपने। केस नंबर टू, सर केस नंबर टू में क्या होगा? Debtor include rupees fifty thousand in H limited but include in creditor thirty thousand rupees. लेकिन क्रेडिटर में जो इंक्लूड है वो है हमारा थर्टी थाउजेंड रुपीज। क्रेडिटर में इंक्लूड कितना है? थर्टी थाउजेंड रुपीज। मैंने पूरा सेंटेंस एक्चुअल नहीं लिखा, मैं वर्बली बोल देता हूं। इसने इसको पचास का सामान बेचा है तो इसके डेटर में पचास जुड़ा हुआ है, लेकिन इसके क्रेडिटर में तीस जुड़ा हुआ है। ये थोड़ी सी अजीब सी बात हो गई है ना सर। जब आपने पचास बेचे हैं तो सर ये भी तो पचास बोलना चाहिए था, जैसे कि पिछले वाले एग्जाम्पल में वन में। अब यहां पे हुआ क्या, यहां पे क्या हो सकता है, ध्यान दीजिएगा। यहां पे हुआ ये कि इसने क्या करा, एक चेक काटा, एक क्या काटा इसने, और चेक काटा इसने बीस हजार रुपए का और एच लिमिटेड के अकाउंट में डलवा दिया। तो चेक का पैसा आने में क्या लगता है, टाइम लगता है ना। तो ऐसे ही इसने इसको इंटीमेट नहीं किया होगा, पॉसिबिलिटी है नहीं, बन सकता नहीं बन सकता। इसने इसको इंटीमेट नहीं किया, यानी कैश इन ट्रांजिट बोलते हैं इसको, कि इसने पैसा दिया नहीं। तो ये तो अपनी जगह बताओ, ये कह रहा है कि मेरे क्रेडिटर में सिर्फ तीस हजार रुपए जुड़े हुए हैं, तो क्या ये गलत कह रहा है? गलत कह रहा है, सही कह रहा है? सही कह रहा है, क्योंकि बीस तो दे ही चुका है भाई चेक। ये कह रहा है नहीं नहीं मेरे अकाउंट में कितने जुड़े हुए हैं, पचास हजार। ये बोल मुझे तुमसे लेने हैं पचास, ये कहता है तुम्हें देने कितने हैं। अब कौन गलत है इन दोनों में से? कोई भी गलत नहीं है, बस यहां पे मिसअंडरस्टैंडिंग है। तो सर यहां पे ट्रीटमेंट जब करेंगे न्यू बैलेंस शीट में, तो क्या किया जाएगा न्यू बैलेंस शीट में, देखिए आप, ये मैंने बनाया न्यू बैलेंस शीट, यहां आएगा डेटर। सर जो डेटर है ना ये कितने का है, दो लाख का। कॉमन डेटर अगर इसमें से देखा जाए ना तो हमेशा याद रखना कभी भी अकाउंट्स के अंदर जब किसी दो मिल जाए आपस में, उसमें से कुछ कैंसिलेशन की बात हो ना, तो हमेशा लोअर वाला वैल्यू होता है। तो ये अपने डेटर में से थर्टी माइनस कर लेगा और इसका डेटर वन लाख ऐड कर लेगा, यानी one lakh plus one point seven lakh, यानी टू पॉइंट सेवन लाख लेगा। यहां पे टू पॉइंट ज्यादा लिख दिया मैंने, नहीं ठीक लिखा, टू पॉइंट सेवन का डेटर मान के चलेगा, क्योंकि ये माइनस क्या करेगा अपने में से, नहीं नहीं मैंने कुछ गलत मिस्टेक तो नहीं कर दिया, हाँ गलत कर दिया मैंने, मैं दोबारा बता देता हूं उसको।
मैंने एक मिस्टेक कर दिया। डेटर, डेटर की कैलकुलेशन क्या करोगे सर? दो लाख प्लस एक लाख माइनस पचास हजार, माइनस पूरे पचास का ही होगा, क्योंकि अगर मैंने तीस माइनस किया तो दिक्कत आ जाएगी सर। ये स्टिल कहेगा मुझे बीस लेने हैं, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए जब कंसोलिडेशन हो रहा है। सर जब क्रेडिटर की बात आएगी तो क्रेडिटर में क्या होगा सर? तीन लाख इसके और 1.5 लाख इसके, जिसमें से ये 30 कह रहा है तो इसमें मैं प्लस करूंगा 1 पॉइंट, जो कि रिजल्ट आता है हमारा 4.2 लाख का। मैं रफली देखो यहाँ पे डिजिट करके दिखा रहा हूं, मैं सारा तो नहीं कर सकता लेकिन मैं रफली करके जरूर दिखा रहा हूं आपको। तो सर यहाँ पे जो आएगा डेटर, कलर चेंज कर देते हैं, चलो आ, ये लीजिए, यहाँ पे जो क्रेडिटर का वैल्यू ऑलमोस्ट क्या आया टू फोर पॉइंट टू लाख, और यहाँ डेटर का वैल्यू क्या है, तीन में से पचास गए टू पॉइंट फाइव लाख। लेकिन सर पहले वाली बैलेंस शीट में तो ये फोर था, अब ये फोर पॉइंट टू हो गया, और इसके अंदर कितना था टू पॉइंट फाइव, टू पॉइंट फाइव ही रहा। इसके अंदर एक और एंट्री करेंगे कैश की, या फिर कैश इन ट्रांजिट की, या बैंक की भी कर सकते हो। यहां पे आपको ट्वेंटी अलग से दिखाना होगा, बाकी फिक्स एसेट्स कहानी वही रहेगी। चेंजेस समझ में आया कहाँ हुआ? दोबारा देखें एक बार। मैंने डेटर बोलता है, डेटर वाले ने बोला मेरे में पचास जुड़ा है, ठीक है भाई तेरे में से पचास माइनस किया। क्रेडिटर वाले ने बोला मैं तीस दूंगा, मैंने ठीक है क्रेडिटर में से तीस माइनस करके वहां पे किया। लेकिन जो बीस हजार का डिफ्रेंशिएट आ रहा था, तो बीस हजार रुपए कैश के नाम से इसको मिलेगा आज नहीं तो कल, तो ये बीस कर देगा। अब अल्टीमेटली देखो बीस यहां प्लस हो गए और यहां पचास माइनस हो गए, तो अल्टीमेटली इधर इंपैक्ट कितने का आया, माइनस तीस, और इधर भी कितना माइनस किया, बात वही आ गई ना। तो डेटर पे दो बातें बोली जा सकती है। अभी तो मैंने सिर्फ क्या बताया, एच लिमिटेड का एस से, सेम वाइसा वर्सा अगर एस लिमिटेड का भी एच लिमिटेड से, मान लेते हैं एस बोलता है कि भाई मैंने पैसे लेने हैं एच लिमिटेड से, तो बात एक ही है। अब क्या होगा, क्रेडिटर और डेटर फिर से आपस में क्या हो जाएंगे, माइनस। लेकिन अगर जहां पे भी कोई बोले डेटर इतना और क्रेडिटर इतना, तो वहां पे एक बात आपको अजम्पशन लेना होगा कि इसका मतलब जो डिफरेंस आ रहा है, जैसे मेरे क्वेश्चन में आ रहा है तीस हजार, ये क्या रहा होगा, कैश इन ट्रांजिट रहा होगा, इस वजह से यहाँ पे मैच नहीं हो रहा। तो हम फट से डिफरेंस वाले अमाउंट को कहाँ लिख देंगे, आप बैंक में लिखिए आपकी मर्जी, आप कैश में लिखिए आपकी मर्जी है, और कैश इन ट्रांजिट लिखिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कोई दिक्कत यहां तक बताइए, सिंपल।
सर तीस हजार का क्रेडिटर एस लिमिटेड में है या एच लिमिटेड में? तीस हजार रुपए का क्रेडिटर ये है, ये कहता था, मैं ये लो सर्कल भी बना देता हूं। कौन कहता है? ये कहता है मेरे में क्रेडिटर इतना जुड़ा हुआ है और ये कहता है मेरे में डेटर इतना जुड़ा हुआ है। तो अब देख लीजिए आपका कोई डाउट है तो बताइए, फिर हम चलेंगे अनरियलाइज प्रॉफिट पे। है कोई डाउट? नहीं? बताइए जो बच्चे लाइव में फटाफट बताइए तो मैं अगले टॉपिक पे चलूं, क्लियर है तो। सर आपने क्वेश्चन में एस लिमिटेड नहीं देखा था, नहीं लिखा था। ओके देखो यहां मैंने कहा ना, ये जो लाइन लिखा है ना मैंने, पूरा स्टेटमेंट एक्यूरेट नहीं है, लेकिन मैंने बरबरी जो चीज़ें बताई है वो चीज़ें आपको लिखी हुई मिलेगी, उसकी चिंता बिल्कुल मत करो। मैंने सिंपल बता दिया इसके डेटर में इंक्लूडेड ये है एच लिमिटेड में, but include in creditor thirty limited नहीं लिखा, वो चीज़ें लिखी हुई आएगी। चलिए सर अगले पॉइंट पे चलते हैं। अगला पॉइंट है अनरियलाइज प्रॉफिट। सर ये क्या होता है अनरियलाइज प्रॉफिट? सर ये भी एडजस्टमेंट देखा है हमने, है ना। अब अनरियलाइज प्रॉफिट को हम दो पॉइंट से देखने वाले हैं। सर दो पॉइंट कौन कौन सा? दो पॉइंट की बात करें, अरे ये क्या आ गया, ये ले लेता हूं। दो पॉइंट की बात करते हैं सर, कौन कौन से दो point? Point number one, point of view holding company. जहां जहां मैं एच लिमिटेड यूज करूंगा वहां holding company, ठीक है ना। Point number two, पॉइंट ऑफ व्यू समझ में आ जाएगा सब्सिडरी कंपनी। एक एग्जांपल देखते हैं सर कि मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं यहां पे। अब अनरियलाइज प्रॉफिट की जब जब बात होने वाली है ना, तो ऑलवेज याद रखना अनरियलाइज प्रॉफिट जो होगा वो ऑलवेज होगा स्टॉक के कम पॉइंट्स में। हुआ ये, मान लो आपके पास एक एच लिमिटेड है और एक है एस लिमिटेड, दो कंपनी का डेटा है। जब कंपनी एक्वायर हो जाएगा तो दोनों तो एक ही होने वाला है। एच लिमिटेड ने क्या करा, गुड्स सोल्ड किया, गुड्स सोल्ड किया, मान लेते हैं हजार रुपए का सामान दो सौ रुपए प्रॉफिट रख के कितने का सोल्ड किया, बारह सौ रुपए का सोल्ड कर दिया, किसको, एस लिमिटेड का। अब जो स्टॉक होगा ना एस लिमिटेड का, एस लिमिटेड का स्टॉक वो शो कर रहा होगा कितने का, बारह सौ का। वो शो कितने का कर रहा होगा? जब कंपनी आपस में मिलेगा तो इसका स्टॉक और इसका स्टॉक आपस में क्या हो जाएंगे, मिल जाएंगे। लेकिन यहां पे दो सौ रुपए ऐसा प्रॉफिट है जो खुद से ही कमाया गया है। तो ऐसे सिचुएशन में मान लेते हैं इसका स्टॉक अगर पांच हजार का है, तो आप बताइए जब हम कंसोलिडेट बैलेंस शीट बनाएंगे, कंसोलिडेट बैलेंस शीट बनाएंगे तो स्टॉक जब लिखने जाएंगे तो स्टॉक कितने का आएगा, दोनों के स्टॉक को जोड़ के लिखेंगे तो कितने का आएगा? तो जवाब आया सर दोनों का स्टॉक जब लिखेंगे तो छह हजार, पांच इसका और इसका हम बारह सौ रुपये ऐड नहीं करेंगे, कितने का करेंगे, छह हजार रुपये का ऐड करेंगे। यहां तक पहले देखो समझ में आया आपको। अब यही स्टॉक जो है, जो मैंने यहां पे ये आपको बताया इस लैंग्वेज में, मे भी पॉसिबल है कि ये डिफरेंट डिफरेंट तरीके से हो सकता है, ये परसेंटेज के फॉर्मेट में भी हो सकता है। जिन बच्चों को नहीं पता, एमेलगमेशन में एक क्लास के अंदर मैंने पूरा पूरा परसेंटेज का ही पार्ट कराया था अभी रिसेंटली, कि परसेंटेज जो गिवन है वहाँ अनरियलाइज प्रॉफिट के नाम से टॉपिक भी है, तो वहाँ से आप परसेंटेज का टॉपिक कर लीजिएगा। यहाँ पे बार बार बताने का कोई फायदा नहीं है, ठीक है। मैं इसी क्वेश्चन को आगे लेके चलता हूँ। सर यहाँ बैलेंस शीट बनाएंगे, जब बैलेंस शीट बनाएंगे तो बैलेंस शीट बनाते टाइम पे होगा क्या, आपने कहा सर स्टॉक कितने का ऐड करो, आपने कहा स्टॉक पुराना आपका पांच हजार रुपए है और एक हजार उसका ऐड कर दो, यानी आप दिखा दो कितने का, छह हजार रुपए का। कितने का दिखाओ?
अब मैं मुद्दे की बात करता हूं, जो इस कंपनी का प्रॉफिट होगा, एच लिमिटेड का जो रिजर्व एंड सरप्लस होगा और उसके अंदर जो प्रॉफिट इसने लिखा होगा, समझ रहे हो मैं कहां जा रहा हूं, जो एच लिमिटेड का प्रॉफिट होगा उसके अंदर भी तो दो सौ रुपए एडिड होगा, होगा ही नहीं होगा? तो वहां से भी दो सौ रुपए इसको क्या करना पड़ेगा, एलिमिनेट करना पड़ेगा। एक एग्जांपल लूंगा मैं, बैलेंस शीट दोनों का बना के फिर मैं करके दिखा दूंगा प्रूफ, ठीक है ना। तो ये मैं एक एग्जांपल लिया कि भाई क्या होता है हमारा टोटल अनरियलाइज्ड प्रॉफिट। तो इसी को मैं एक काम करता हूं, एक एग्जांपल लेके और उसके अकॉर्डिंग मैं पूरा बता देता हूं आपको। ये सारा मैं या डिलीट कर दें इसे, इसे नोट तो करोगे नहीं, हटा ही देते हैं फिर इसे ना। चलिए मैं दो बैलेंस शीट बनाने जा रहा हूं यहाँ पे, सिंपल सिंपल बैलेंस शीट फटाफट बन जाएगा। मैं एक एच लिमिटेड के पॉइंट से सोच के चल रहा हूं कि एच लिमिटेड ने सामान बेचा है। सर दो दो के पॉइंट में दोनों में बात एक ही आएगा, नहीं आएगी ना अभी आप देखना। एक बैलेंस शीट एच लिमिटेड और यहां पे लिख देते हैं share capital दो lakh, reserve and surplus एक लाख, फिक्स एसेट्स तीन लाख और स्टॉक एक लाख और इधर क्रेडिटर। प्रॉपर बैलेंस शीट बना रहे हैं, चिंता मत करो। क्रेडिटर डाल दिया मैंने, कितने होंगे, कितने डालना चाहिए बताओ क्रेडिटर? दो और एक तीन और यहाँ चार, एक लाख रुपए डाल दिया, ठीक है। ये किसकी बैलेंस शीट बनाई है सर आपने? एच लिमिटेड की बनाई है। एक और बैलेंस शीट आपके सामने है, ये थोड़ा ऊपर बना लेते हैं। एक और बैलेंस शीट आपके सामने है सर, ये एस लिमिटेड की बना रहा हूं। तो एस लिमिटेड वाला जो है उसका शेयर कैपिटल है एक लाख, रिजर्व एंड सरप्लस है एक लाख, फिक्स एसेट्स है पचास हजार और स्टॉक है चालीस हजार और बाकी डाल देते हैं क्या स्टॉक के बाद किस में डाले, कैश में डाल देते हैं। सर कैश कितने का है, जोड़ लो, दो कितने बचेंगे, एक लाख दस हजार। सर एडजस्टमेंट क्या कहता है? एडजस्टमेंट कहता है आपको H limited sold goods to S limited at 20% profit on cost. या मैं थोड़ा और सिंपल बनाने के लिए डिजिट वाला तो चलो बाद में आप दिमाग भी लगा लोगे, मैं 20% के बजाय मैं यहाँ पे कर देता हूँ सिंपल डिजिट वाले की बात कर लेते हैं, ठीक है, डिजिट वाले की हम बात कर लेते हैं। Sold S limited rupees 3000 at profit, amount लिख रहा हूँ डायरेक्टली 1000। सर इस सेंटेंस का मतलब क्या हुआ, एच लिमिटेड ने उसको 3000 का जो सामान बेचा है उसके अंदर प्रॉफिट एडेड है, कितना प्रॉफिट एडेड है, 1000 का प्रॉफिट एडेड है। इसके बड़े सारे पार्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है अनरियलाइज्ड प्रॉफिट का टॉपिक और एग्जाम में आएगा ही आएगा, इसलिए मैं इसको स्लो करवा रहा हूँ। इसमें मैं 5-6 केसेस बनेंगे, अभी तो दो ही लिखे हैं, और भी केसेस बनेंगे इसमें। तो सर अब कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट भी बना दो आप फटाफट। चलिए कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट यहाँ बना लेते हैं। तो एक गलती रह गई इसके अंदर, मैं ना इसको इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, ठीक है, जो मैंने कैश लिखा था ना, आ, कैश के जगह पे एक काम करते हैं, इसका शेयर कैपिटल 1 लाख है ना, तो मैं यहाँ पे थोड़ा क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन बना रहे हैं तो कहीं ना कहीं मिस्टेक हो जाती है। इस क्वेश्चन को करते हैं हम 2 लाख, इन्वेस्टमेंट 1 लाख का, 1 लाख का, या 1 लाख के जगह कर देते हैं इसको, पहले पूरा पूरा लेते हैं फिर एमआई के साथ चलेंगे। ये कर देते हैं 1 लाख, 1 लाख। चलिए थोड़ा बैलेंस शीट में बदलाव कर दिया ताकि आपको समझ में आ जाए। सिंपल सी बात है, इस कंपनी का नेटवर्थ अगर आपसे पूछा जाए तो आप बोलोगे सर इस कंपनी का वर्थ जो है ये है, कितने का है, और इस कंपनी ने भी इन्वेस्टमेंट कितने का करा हुआ है। तो मैं अभी फिलहाल कम या ज़्यादा वाला या माइनॉरिटी इंटरेस्ट वाला कॉन्सेप्ट डाल के कॉम्प्लिकेटेड नहीं कर रहा, पहले धीरे धीरे चलेंगे इसमें, ठीक है। यहाँ पे हुआ क्या, बैलेंस शीट करते हैं, एफए क्या आएगा बताओ सर, एफए आएगा हमारा 50,000 और 1 लाख, कितना आ गया 1.5 लाख। सर स्टॉक कितने का आएगा, सर स्टॉक जो आएगा वो आएगा, अब बात करते हैं हम मुद्दे की। सर स्टॉक ऐड करेंगे तो वैसे 140 आना चाहिए, वैसे 1 लाख और प्लस One lakh plus forty thousand आना चाहिए। लेकिन सर जो एच लिमिटेड है ना, उसने सामान बेचा है एस लिमिटेड को, तो स्टॉक को स्टॉक में रखने में कोई दिक्कतदारी नहीं है, लेकिन हमने अपने स्टॉक को प्रॉफिट मार्कअप के साथ रखा हुआ है। कितने रुपए का प्रॉफिट मार्कअप है सर यहाँ पे? तो मैं यहाँ पे हजार का क्या करने वाला हूं, माइनस, तो आपका जवाब आएगा सर one thirty, one thirty nine. ठीक है, इन्वेस्टमेंट क्या आएगा इसमें? नहीं आएगा सर, कैंसिल हो जाएगा। इन्वेस्टमेंट क्या हो जाएगा हमारा? कैंसिल हो जाएगा। अब लाइबिलिटी पे आते हैं। हमारा शेयर कैपिटल जो है वो दो लाख का, हमारा क्रेडिटर, इसके पास तो बेचारे के पास क्रेडिटर ही नहीं है, क्रेडिटर सिर्फ हमारा ही रहेगा। कितने का है? एक लाख का। अब रिजर्व की बात करते हैं। इसका रिजर्व नहीं, इसका जो हम, ये हमारा रिजर्व, ये है इसका रिजर्व, इसके रिजर्व को तो लेते ही नहीं हम। इसके रिजर्व को तब लिया जाता है जब एमआई वाला कॉन्सेप्ट हो। एमआई मतलब माइनॉरिटी इंटरेस्ट। अब अपने रिजर्व को एक लाख रुपए लिखूंगा मैं, तो रिजर्व एंड सरप्लस का मतलब पता ही क्या होता है सर? रिजर्व एंड सरप्लस का मतलब होता है कि आपका इसमें प्रॉफिट भी है। तो अगर मैं यहां पे प्रॉफिट ले लूं एक लाख रुपए, तो इसका मतलब जब मैंने इसको सामान बेचा होगा एक हजार के प्रॉफिट पे, तो मैंने इसके अंदर ऐड कर लिया होगा, तो इसका मतलब मेरा प्रॉफिट भी क्या है, गलत है कहीं ना कहीं। इसको ठीक किया जाए तो इसको ठीक कर देते हैं, तो इसको ठीक कर देते हैं। चलिए, इसमें से कितने का माइनस कर दिया जाए? अनरियलाइज प्रॉफिट, तो बच्चों ने जवाब भी दे दिया 99। अब बैलेंस शीट का टोटल करिए, देखिए फटाफट होगा बैलेंस शीट का टोटल। सर बैलेंस शीट का टोटल क्या होगा? दो लाख कितना आगे? नहीं, three eight ninety nine, three ninety nine होगा ना एसेट साइड का, तो फिर फर्क क्यों आ रहा है? कुछ छोड़ दिया? ये तो तीन निन्यानवे ठीक है भाई। एसेट्स में डेढ़ लाख और एक उनतालीस, कुछ छोड़ तो नहीं दिया? थ्री नाइनटी नाइन, एक मिनट लिख लेते हैं पहले। कैश, अच्छा ये कैश रह गया एक दस है, तो ये, हाँ कैश लिखना भूल गए ना, तो कैश तो आएगा ही एक दस। तो देखिए आ रहा है थ्री नाइनटी नाइन। ये देखिए कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट बता रहा हूं ताकि हमारा आगे का रास्ता आसान हो जाए, दिक्कत कोई सिंपल है। तो ये मैंने क्या माना, अभी इसके भी कॉन्सेप्ट करेंगे। अभी हमने माना है कि हमने इसको प्रॉफिट पे सामान बेच दिया है। अब क्या हो सकता है सर, एक सिचुएशन ऐसा भी हो सकता है इसने इसको सामान बेचा, तो इसने क्यों खरीदा बताओ, क्यों खरीदा होगा?
नहीं, इसने क्रेडिट और कैश के तो मुद्दा ही नहीं है, क्रेडिट कैश तो पहुँच जाएगा डेटर क्रेडिटर में। मुद्दे की बात है कि इसने इसको सामान बेचा है, खरीदा किसने है? एस लिमिटेड ने। एस लिमिटेड खरीद के करता क्या है? कुछ तो करता होगा, क्या करता है? वो आगे बेचता होगा। बिजनेसमैन का तो यही काम है भाई, मैं तुमसे सामान खरीदूँगा तो क्यों खरीदूँगा, आगे बेचने के लिए। इसने इसको पचास हजार रुपए का स्टॉक बेचा, पचास हजार का स्टॉक बेचा, लेकिन ये तीस का बेच चुका है, बाहर वालों को बेच भी दिया, इससे पचास लिया, तीस का बेच दिया। अब इसके स्टॉक में जो इंक्लूडेड होगा वो कितना होगा? सिर्फ बीस हजार का होगा। समझ रहे हो बात को? पहले इस टाइम पे क्या है, मैंने इसको तीन हजार का सामान बेचा और वो तीन हजार इसी के अंदर पड़ा हुआ है। लेकिन अब मैं कहूँगा कि मैंने तीन हजार रुपए का सामान बेचा जिसमें से हजार रुपए का बेच चुका है ये, तो इसमें पड़ा हुआ कितना है? सिर्फ दो हजार पड़ा हुआ है। तो जब ऐसा सिचुएशन आएगा तो जो प्रॉफिट कमाया होगा वो भी प्रॉफिट रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। चलिए देखते हैं केस एक नए पेज पे चले। चलिए क्वेश्चन समझ पा रहे हो मैं क्या बता रहा हूं आप, ठीक है ना? चलिए यहाँ पे सिंपली बैलेंस शीट बना के हम एक काम करते हैं, इसको हटा देते हैं, बैलेंस शीट बना के क्लोन कर लेंगे। देखिए एक एच लिमिटेड, एक एस लिमिटेड, मैं रफली बैलेंस शीट बना रहा हूं सर। ये जो बैलेंस शीट है ये है एच लिमिटेड का, और ये बैलेंस शीट मैं बनाऊंगा एस लिमिटेड का, ठीक है। और एक और बैलेंस शीट कौन सा बनाएँगे हम, कंबाइन ना, एक और बैलेंस शीट बनाएँगे कंबाइन। तो ये आ गया हमारा एक और बैलेंस शीट। ये किसका आ गया, नाम चेंज कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ये आ गया बैलेंस शीट हमारा कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट, जो कि मेनली तो रहेगा ये एच लिमिटेड का ही। यहाँ पे फिक्स एसेट्स दो लाख रुपए। अब थोड़ा सा मैं कॉन्सेप्ट को और बढ़ाऊँगा। स्टॉक पाँच लाख का, इन्वेस्टमेंट दो लाख का, eighty percent share, share capital तीन लाख का, रिजर्व एंड सरप्लस एक लाख का, शेयर कैपिटल टोटल क्या हो रहा है इसका सर? सर इसका टोटल हो रहा है पाँच दो सात और दो, तो यहाँ भी टोटल करेंगे हम नौ लाख, तो इसे पाँच लाख कर लेते हैं, रिजर्व एंड सरप्लस कर लेते हैं चार लाख का कर लेते हैं, क्यों ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड करें, है ना। फिक्स एसेट्स कर लेते हैं दो लाख, स्टॉक कर लेते हैं एक लाख, और क्या कर लेते हैं, चलिए बचा खुसा क्या कर लेते हैं, कैश, और कैश हो गया एक लाख। बैलेंस शीट हमारा बन के तैयार, चार लाख और चार लाख। इसके पीछे की कहानी एडजस्टमेंट में ऊपर लिख देता हूँ। एडजस्टमेंट सर क्या एडजस्टमेंट है? एडजस्टमेंट है stock of, stock of S limited include rupees five thousand, या फिर इसको उल्टा लेके ना सीधा चलते हैं, थोड़ा लैंग्वेज चेंज कर देते हैं। Goods sold by H limited rupees छः हजार एट प्रॉफिट, प्रॉफिट इसको नीचे लिख दूं क्या यहाँ पे ऊपर मुझे भी समझ में आ नहीं रहा और मुझे भी लेंदी लग रहा है, इसको नीचे ले आते हैं। Goods sold by H limited at a profit two thousand and अब देखो लैंग्वेज चेंज कर रहा हूं, and includes in S limited three thousand rupees. देखिए मैंने कहा कि भाई एस लिमिटेड ने तो इसको सामान बेचा है, एस लिमिटेड जो है ये सामान सोल्ड कर रहा है, कितने का कर रहा है, और उसके ऊपर प्रॉफिट भी ले रहा है, कितना, 2000 का। सिंपल सी बात है, यहाँ तक की कहानी में कोई दिक्कत, यहाँ तक सब बढ़िया समझ में आ रहा है। लेकिन एस लिमिटेड कहता है कि मेरे स्टॉक में जो इंक्लूड है ना वो कितना है, 3000। तो इसका मतलब एस लिमिटेड ने बाकी के 3000 बेच दिए होंगे, क्योंकि एस लिमिटेड जब भी बात करेगा सेलिंग प्राइस की बात करेगा, कॉस्ट प्राइस की बात, तो इसका मतलब इसने 3000 का सामान बेच दिया है। अब हम कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाते हैं, फिर एलिमिनेशन पे बात करेंगे। सर बैलेंस शीट में क्या आएगा, सबसे पहले एफए के ले लेते हैं, एफए का तो कोई रोल ही नहीं रहता। एफए 2 लाख और 2 लाख कितने हो गए, 4 लाख। स्टॉक को बाद में ले लेंगे, इन्वेस्टमेंट को बाद में लेंगे। चलिए कैश ले लेते हैं। कैश कितने का है, 1 लाख का। अपने वाला शेयर कैपिटल तो निपटा ही ले, हमारे वाला शेयर कैपिटल 5 लाख रुपए, और रिजर्व एंड सरप्लस इस पे एडजस्टमेंट है तो इसलिए मैं इसे ब्रैकेट में लिख लेता हूं ताकि मैं एडजस्टमेंट के साथ लिखूं। और तो कुछ है नहीं, यहां से कुछ लेने वाली चीजें हैं नहीं। अब मैं पहले मुद्दे की बात कर लेता हूं स्टॉक में। मैं मुद्दे की बात करता हूं स्टॉक में। सर स्टॉक के अंदर अगर देखा जाए, मैं अपने वाला तो सारा स्टॉक ऐड करूंगा 5 लाख, इसमें तो कोई चक्कर वाली बात ही नहीं है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, मेरा तो पूरा आएगा। लेकिन जब मैं इसका स्टॉक ऐड करूंगा तो इसका स्टॉक जो है ना हमारा, वो पूरा ऐड ऑन नहीं होगा। इसका जब स्टॉक ऐड करूंगा तो पूरा ऐड नहीं होगा। सर कितना ऐड होगा इसका स्टॉक? वैसे तो इसका स्टॉक 1 लाख है, 1 लाख जुड़ जाना चाहिए, लेकिन पीछे बताया था जब इंक्लूड होता है तो माइनस कर देते हैं। अब इसने कहा कि जी 6000 पे हम कमाए 2000 है, 6000 पे कितना कमाया इसने, तो एक हम क्या काम करते हैं, परसेंटेज निकाल लेते हैं, जिससे हमें पता चल जाए कि इसमें जुड़ा हुआ तो 3 ही है ना, तो 3 पे कितना कमाया होगा ये पता चल जाए। तो हम एक काम करते हैं, 6000 का परसेंटेज निकाल लेते हैं कि कितने परसेंट 2000। तो परसेंटेज कैसे निकलेगा, प्रॉफिट जीपी रेशियो जिसे बोलते हैं, तो निकलेगा हमारा 2000 profit divided by sales, sales 6000 और इनटू में 100, ये तो सब आपने कर रखा है। कितने परसेंट आए निकल के बताइए, कैलकुलेटर पे क्या परसेंटेज आए निकल के, परसेंटेज बताइए। 33 3 3 3 3 सौ ऑन चलता गया। तो सर इसका मतलब जो 3000 है ना, यहां पे जब मैं इसका 1 लाख रुपए ऐड करने जाऊंगा तो 1 लाख तो इसमें से ऐड नहीं कर सकता, इसमें से जो स्टॉक इसका है वो माइनस कर देंगे। कितना माइनस करोगे सर? इसमें से माइनस, अगर जो बच्चा बोलता है सर 3000 कर दो तो जवाब गलत है।
तीन माइनस नहीं करेंगे हम, तीन हजार पे thirty three point three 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 निकालेंगे तो हमें पता चल जाएगा सर इस तीन हजार रुपए पे हम प्रॉफिट कमाते हैं एक हजार का और कॉस्ट कितने का होता है दो हजार का, क्योंकि thirty three three point three three पूरा कैलकुलेटर पे निकालना हजार ही आएगा तीन हजार पे, निकाल लीजिए चाहे आप। तो मुद्दे की बात है सर जो तीन हजार का, देखो इसका तो कोई रोल ही नहीं था, ये सिर्फ था आपको जरिया, एक क्लू मिला था ताकि आप निकाल पाओ। तो यानी हमें मुद्दे की बात तो तीन हजार की है, तो तीन हजार को दो पार्ट में सेपरेशन करेंगे, एक प्रॉफिट वाला हिस्सा अलग और दूसरा हिस्सा अलग। तो तीन हजार में प्रॉफिट है एक हजार का। कैसे पता चला? पहले हमें पुराने वाले स्टॉक से ट्रेंड निकालना पड़ेगा जीपी का, उससे पता चल गया हजार रुपए हमारा प्रॉफिट है तो दो हजार क्या होगा स्टॉक। तो यहां से दो नहीं माइनस करना, तो सर कितना माइनस करना यहां से? सर यहां से माइनस, सॉरी तीन नहीं माइनस करना, यहां से कितने माइनस करना है दो हजार। तो सर इसका जो आंसर आएगा छह लाख फाइव नाइनटी एट। पहले बताइए इसमें कोई दिक्कत? और सर यहां रिजर्व एंड सरप्लस जो चार लाख है, मैंने उससे प्रॉफिट कमाए थे कितने? दो हजार। मैंने कितने प्रॉफिट कमाए थे? लेकिन जब हमारे पास वापसी स्टॉक आया तो दो हजार रुपए का स्टॉक थोड़ी आया, हजार जब वो जो मेरा प्रॉफिट था जितना भी एक्स वाई जेड जो भी था, जितना स्टॉक बेच चुका है उस पे तो इसने प्रॉफिट कमा लिया होगा, जो कि इसके कहां शो हो रहा होगा। अब मैं बोल रहा हूं कि स्टॉक में कितना जुड़ा हुआ है, हजार जुड़ा हुआ है, यही मान रहे हो। तो हजार रुपए जैसे ही एस लिमिटेड ने कमाया होगा या हजार रुपए जैसे ही कमाया होगा बेच के, सामान को बेच के कमाया होगा इसने हजार, जितने का भी बेचा हो महंगा बेचा हो, उसने किसमें कंसिडर कर लिया होगा इसके अंदर। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे चार लाख में से अनरियलाइज प्रॉफिट है, यहाँ पे तीन दो हजार नहीं माना जाएगा, एक हजार रुपए माना जाएगा सिर्फ। कितने माने जाएंगे? एक हजार। तो यहां पे आएगा थ्री लाख। कोई दिक्कत नहीं। एक कॉन्सेप्ट और देखते हैं सर, एक कॉन्सेप्ट मतलब कॉन्सेप्ट क्या इसी के अंदर पार्ट। अब बात करते हैं इसको खरीदने का। इसने दो लाख रुपए इन्वेस्ट किए और दो लाख में कितने परसेंट हिस्सेदारी सिर्फ खरीद पाया ये? एटी परसेंट। तो अगर मैं बात करूं, चलिए अगर मैं बात करता हूं यहां पे कि सर दो लाख रुपए इन्वेस्ट, टोटल दो और एक तीन, एस लिमिटेड का टोटल अमाउंट जो था तीन लाख का, और तीन लाख रुपए का खर्चा करके इसने कितने परसेंट की हिस्सेदारी खरीदी? एटी परसेंट। तो आप बोलोगे सर इसने तो खरीदी कितने? दो चालीस का, यानी इसने खर्चा किया दो लाख और इसका हिस्सेदारी खरीद मारा कितने का? दो चालीस का, तो फायदा हो गया। तो एक तो यहां पे क्या आ जाएगा, कैपिटल रिजर्व कितने का, कैपिटल रिजर्व कितने का आ जाएगा?
चालीस हजार। कोई दिक्कत नहीं, समझ में आई ये बात? अब एमआई पे आएंगे हम, पहले यहां पे कोई दिक्कत नहीं। अब माइनॉरिटी इंटरेस्ट की बात करें, जो बाकी बच गया ट्वेंटी परसेंट, यानी सर हमारा तीन लाख रुपए का वैल्यू था, इसमें एटी परसेंट जो था वो तो holding company के हिस्से में गया, और जो ट्वेंटी परसेंट होगा वो किसके हिस्से में आया होगा, एमआई के हिस्से में। तो सर इसका ट्वेंटी परसेंट अगर हम निकालते हैं तो क्या आता है हमारा, सिक्सटी थाउजेंड रुपीज। यहां पे आ जाएगा एमआई सिक्सटी थाउजेंड रुपीज। टोटल कर लीजिए अब दोनों साइड का, सब कुछ ले लिया मैंने, कैश वैश ले लिया नहीं लिया, कैश भी ले लिया, थोड़ा इधर उधर हो रहा है, चलो इसको इधर ही शिफ्ट कर देते हैं, चलो भाई यहीं पे आ जाओ, ठीक है। तो कितने हो गए, पांच, दस लाख, दस लाख नाइन्टी एट। क्या सर यहां भी वही आ रहा है? अरे दो हजार प्रॉफिट क्यों माइनस किया मैंने यहाँ? हाँ स्टॉक तो दो का ही था ना, ठीक है, अनरियलाइज कितना आ रहा है ये, नौ लाख निन्यानवे। कुछ और भूल गए क्या? रिजर्व ले लिया हमने, चार लाख ले लिया, सीआर ले लिया, शेयर कैपिटल ले लिया, एमआई ले लिया, कुछ तो भूल गए हम। ये आ गया चार लाख एफए, पाँच लाख और एक छः लाख, ये टोटल सही है देख लो, पाँच दो सात दो नौ और पाँच और चार नौ, तो नौ लाख तो अकेला यही हो रहा है। सीआर भी लिया, एमआई भी ले लिया, कितना बन रहा है ये टोटल? और आना चाहिए दस लाख अट्ठानवे, नौ निन्यानवे थोड़ी होगा। हाँ नौ निन्यानवे, नहीं नहीं गलत बता रहे हैं, हाँ छः, नौ लाख निन्यानवे हजार, कितने का डिफरेंस आ गया भाई? कहाँ पे हमने मिस्टेक कर दिया? कित, कितने का? निन्यानवे हजार का डिफरेंस। तो सर निन्यानवे हजार रुपये मैंने कहाँ छोड़ दिया, कहाँ छोड़ दिया, कहाँ छोड़ दिया? एट्टी परसेंट चौबीस, टू फोर्टी, टू फोर्टी के बदले पेमेंट क्या ये गुडविल, कैपिटल रिजर्व भी ले लिया, गुडविल तो आएगा नहीं, कैपिटल रिजर्व कितने खरीद लिया? टू फोर्टी, फोर्टी और चालीस, क्या नहीं एमआई में तो शेयर कैपिटल आ ही गया ना, कहीं ना कहीं तो कर दी हमने कोई टोटलिंग में मिस्टेक जो कि विजुअल नहीं है। ये एच लिमिट, ये ये तो एच लिमिटेड कमा रहा होगा ना जब बेच रहा है, ये एच का है, हाँ तीन हजार तो ये एस में इंक्लूड है, तो सेलिंग प्राइस है इसके लिए वो सेम ही आएगा, उसमें कोई गड़बड़ी नहीं है। दो मिनट आ जाओ, अंदर बैठ जाओ, अंदर बैठ जाओ, अंदर बैठ।
बाईस छप्पन, सर बाईस छप्पन क्या बता रहा है? Sumit Gupta cash, reserve of, reserve और सरप्लस में क्या गलती कर दी हमने? चार लाख पुराना था, एक हजार हमारा अनरियलाइज प्रॉफिट था, हमने माइनस कर दिया। चार, चार, एक बार देखिए इसमें कहीं ना कहीं इतना बड़ा एरर नहीं आता, सब कुछ तो हमने जोड़ा ही है। यहाँ से इन्वेस्टमेंट कैंसिल हुआ दो लाख का, तो दो लाख का हमारा कैश भी कैंसिल हो गया, मतलब हमारा भी इन्वेस्टमेंट गया ना दो लाख का। इधर सी आर आ गया, ये तो कैंसिल आउट हो गया। एम आई चालीस का आ गया, एम आई चालीस का आ गया, साठ तीन, हाँ शेयर कैपिटल कौन सा चार लाख, ओके एरर यहाँ पे है, ये दोनों लेना था ना हमें, ठीक है, वही कहूँ ऐसे गलती इतनी बड़ी हो नहीं सकती, तो कई बार पता नहीं चल पाता। तो ये आएगा हमारा चार लाख, तो चार लाख का कितना आएगा? थ्री ट्वेंटी, ठीक है ना, थ्री ट्वेंटी। सर थ्री ट्वेंटी के लिए पेमेंट दो लाख किया, ये आ जाएगा वन ट्वेंटी, रिजर्व जो आ जाएगा ये वन ट्वेंटी आ जाएगा, वन ट्वेंटी। अब इसके बाद एम आई भी किस पे निकलेगा? चार लाख पे। एम आई भी निकलेगा हमारा चार लाख पे, तो चार लाख का ट्वेंटी परसेंट अस्सी हजार। अब जोड़िए, अब जोड़िए क्या बन रहा है? अच्छा कह रहे हैं वही मैं भी कह रहा था, थ्री का एट्टी परसेंट क्यों, चार का, ठीक है, कितने? दस लाख। सर एक हजार का और पंगा आ गया, एक हजार का क्या प्रॉब्लम आ गया, हमने स्टॉक बेचा था छः का, छह में से तीन बिक गया। हाँ नहीं, इसका जो प्रॉफिट मार्कअप रहेगा वो दो हजार, एक का तो बिक गया, एक का। अब एक चीज और भी, चलिए अभी ना मैं ये सिर्फ इसको लेके चलूंगा क्योंकि मेरी थोड़ी सी अगली क्लास भी है। इसको ना आप क्वेश्चन मार्क में रखो, मुझे तो मैंने देख लिया कि कहाँ पे एरर है, क्योंकि जो एक हज़ार का प्रॉफिट एरर है ना, वो इसका जब एम आई लेंगे तो वहां भी हज़ार रुपये कम होगा, क्योंकि उसने हज़ार रुपये क्या कर रखा होगा, कमा रखा होगा, दोनों में कम होगा। आप उस चीज़ पे मत जाओ, आप सिर्फ एम आई वाले पोर्शन को छोड़ दो। मेन ये वाला जो हमने काम किया हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, इसमें कोई गलती नहीं है, हमने सिर्फ ये देख लिया, ठीक है। तो कल सुबह जो क्लास लूंगा उस क्लास के अंदर मैं आपको प्रॉपर तरीके से फिर इसको आगे टू भी कंटिन्यू करेंगे। तो आप ध्यान से देखो, तो हमारा ये वाला टॉपिक जो था ये खत्म हुआ, फिर हम इसके पॉइंट ऑफ व्यू से करेंगे कि क्या-क्या हो सकता है, ठीक है ना। तो ये इसकी टेंशन मत लेना, वो मैं करवाऊंगा आपको अगले पॉइंट में, मैं कंसिडर कर लूंगा।